Stock बीस में आपका स्वागत है। तो Avenue सुपरमार्ट जिसको डी मार्ट के नाम से भी जानते हैं, उसके क्वार्टर वन के रिजल्ट आ चुके हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको क्वार्टर वन के रिजल्ट। बात करें टोटल इनकम की तो इस बार निकल के आई है टेन थाउजेंड सिक्सटी सेवन करोड़, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थी five thousand two hundred fourteen crore. तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नाइन्टी थ्री परसेंट का बड़ा जंप देखने को मिल रहा है। पिछले क्वार्टर से बात करें, पिछले क्वार्टर में थे eight thousand eight hundred nineteen crore, तो वहाँ से भी आपको अच्छा खासा फोर्टीन परसेंट का आपको जंप देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू काफ़ी अच्छे निकल के आए हैं, ऑलरेडी इसने अपडेट्स अपने रेवेन्यू के दे दिए थे। बात कर लेते हैं टोटल खर्चों की, तो कितने एक्सपेंसेस रहे इस बार, क्योंकि टी सी एस भी यहीं पे मार खा गया था। तो टोटल एक्सपेंसेस पर निकल के nine thousand one hundred ninety one crore, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थे five thousand seventy seven crore. तो आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एट्टी वन परसेंट की आपको बढ़त देखने को मिल रही है। और रेवेन्यू कितना बढ़ा था नाइन्टी थ्री परसेंट के हिसाब से, मतलब यहाँ पे कॉस्ट कंट्रोल किया गया है और मार्जिन सुधर के आएंगे इस बार। पिछले क्वार्टर से बात करें, पिछले क्वार्टर में थे eight thousand two hundred ten crore, तो वहाँ से भी बारह परसेंट बढ़ के आए खर्चे। रेवेन्यू कितना बढ़ा था फोर्टीन परसेंट से, तो यहाँ पे भी आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी मार्जिन सुधरते हुए दिखेंगे आपको। यहाँ पे बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट एंड लॉस की, जो बता दी ऑपरेशनल परफॉर्मेंस, तो वो निकल के आई है एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव करोड़, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थी वन हंड्रेड थर्टी सेवन करोड़। तो यहाँ पे आपको जंप देखने को मिलेगा फाइव हंड्रेड थर्टी नाइन परसेंट का, जो काफ़ी बड़ा है यहाँ पे। अगर पिछले क्वार्टर की बात करें, पिछले क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड एट करोड़, तो वहाँ से भी फोर्टी फोर परसेंट की आपको जंप देखने को मिल रही है। तो क्या बात है, यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कह सकते हैं quarter on quarter and year on year दोनों में काफ़ी ज़्यादा अच्छे निकल के आए हैं। अगर आप चाहते हैं हमारा भी चैनल ऐसे ही ग्रो करता रहे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर ले, दो मिनट लगते हैं बस सब्सक्राइब करने में, जाके आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल इसको। अब बात कर ले नेट प्रॉफिट की, तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट निकल के आया है सिक्स हंड्रेड फोर्टी टू करोड़, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था नाइन्टी फाइव करोड़। तो आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स परसेंट का आपको जंप देखने को मिल रहा है। पिछले क्वार्टर से बात करें, पिछले क्वार्टर में थे फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो वहाँ से भी फिफ्टी वन परसेंट का जंप आपको अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। तो कह सकते हैं रिजल्ट काफ़ी शानदार रहे हैं, चाहे ईयर ऑन ईयर बात कर ले चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात कर ले। ईपीएस भी आपको वैसी देखने को मिलेगी नाइन पॉइंट नाइन थ्री, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थी वन पॉइंट फोर सेवन और पिछले क्वार्टर में थी सिक्स पॉइंट फाइव नाइन। हालांकि आपको याद रखना है पिछले दस दिनों में ये शेयर पच्चीस परसेंट भाग चुका है, जब से वो क्वार्टर वन के अपडेट्स आए थे रेवेन्यू के, तो तब से काफ़ी ज़्यादा शेयर ऊपर भी भाग गया है। तो इसमें अगर आपको खरीदना है बेचना हो तो उसी हिसाब से आपको देख लेना। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हो एंड कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि किस प्राइस पे आपके पास शेयर है। अगर आपको और भी कुछ देखना है इसमें तो इसका पीडीएफ डाल दिया है मैंने अपने Telegram वाले चैनल पे। अगर आपको स्टैंड लोन बेस का रिजल्ट देखना हो तो Telegram चैनल से जाके आप ले सकते हैं। वहाँ पे मैं आपको इंटरडे एफ एन ओ इंडेक्स की कॉल्स वगैरह भी देते रहते हैं, देख लेना, अच्छा लगेगा तो वहाँ पे फॉलो कर लेना आप। तो चलिए ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें आप।